हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग। आज के टू द पॉइंट सेक्शन में मैं नितिन आपका फिर से एक बार स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज के इस वीडियो में डिस्कशन करेंगे हम Dragonfly का। तो आइए बिना देरी किए शुरू करते हैं। अगर आपने अब तक वीडियो को, हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि जो नए वीडियोज़ हैं उनकी नोटिफिकेशन आपको तुरंत प्रभाव से मिल जाए। तो आइए बिना देरी किए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं, दिल्ली में आपने देखा होगा कि जो बरसात है वो मानसून की बरसात इस इस बार जो है वो कम देखने को मिली है। उसी को लेकर एक सर्वे यहाँ पर अभी किया गया था Dragonfly और डेमसेल फ्लाइज को लेकर। ये दोनों फ्लाइज जो हैं बेसिकली जो पॉन्ड का वाटर होता है, जो पानी बरसात में इकट्ठा होता है और फ्रेश वाटर होता है, कंटामिनेटेड वाटर नहीं होता है, उस पर ये जो Dragonfly और डेस्मल डेमसल फ्लाई जो है वो उस पर पनपती हैं और इनका लार्वा बहुत ही इकोसिस्टम को सुचारू चलाने के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है। और इनका जो लार्वा होता है वो लार्वा इन जो मॉस्किटोज़ और जो काफ़ी ज़्यादा नुकसान को पहुंचाने वाले जो फ्लाइज होते हैं, जो मॉस्किटोज़ होते हैं, उनके लार्वा को भी ये खाता है और उड़ते हुए मच्छरों को भी ये लोग इसी प्रकार से ईट करते हैं। ये Dragonfly और डेमसेल फ्लाई का ये इकोसिस्टम से संबंधित बहुत ही ज़्यादा जो फ़ायदा है वो हमें मिलता है। तो उन्हीं को लेकर जिस पर रिसर्च किया गया है कि इन जो ये जो डेमसेल फ्लाइज हैं इनका जो अभी स्पेसीज का जो अवेलेबिलिटी देखा गया है वो काफ़ी कम यहाँ पर देखने को मिला है। और ऐसा लग रहा है कि अभी जो एग देने की जो अभी प्रक्रिया है इनके द्वारा वापस से शुरू की गई है और ऐसा लगता है कि बरसात के अभी और होने की संभावना इनको है। चूँकि ऐसी संभावना अभी कम देखने को मिल रही है तो जो इनका लार्वा है उनका क्या भविष्य होने वाला है उसको लेकर भी जो साइंटिस्ट हैं वो यहाँ पर संशय में है। तो उसी को लेकर यहाँ पे ये सर्वे किया गया था। तो हम समझेंगे कि क्या Dragonflies किस प्रकार से हमारे लिए उपयोगी हैं और क्या इनका लाइफ साइकिल रहता है। तो बेसिकली जो Dragonflies होती हैं वो लेडी बग की तरह ही होती हैं और इंसेक्ट हेटर्स ये फ्लाइज होती हैं, इंसेक्ट को खाती हैं और जो इकोसिस्टम है उन इकोसिस्टम में इनके जो लार्वा पनपते हैं जिसमें मॉस्किटो हैं, फ्लाइज हैं, मॉथ हैं, वाटर फ्लाइज हैं, फ्रूट फ्लाइज हैं, इनका जो ये लार्वा है वो ये लार्वा खाते हैं। और निम्फ की जब पोजीशन होती है तो भी निम्फ, इनका जो निम्फ होता है वो पानी में सांस ले पाता है और पानी में सांस लेने की वजह से जो पानी में जो लार्वा इन मॉस्किटोज़ और फ्लाइज का जो डेवलप होता है उसे भी वहाँ पर ये ईट कर सकता है। इसके बाद में निम्फ की स्टेज में भी ये पॉजिटिव इफेक्ट जो है इकोलॉजी पर देता है। इसके बाद में Dragonfly के जो एग होते हैं वो पानी के पास में ही दिए जाते हैं और पानी के बाहर भी दिए जा सकते हैं। इससे पानी और बाहर का जो लैंड का इकोसिस्टम है दोनों के ऊपर इनकी जो कवरेज है वो बनी रहती है और दोनों कवरेज पर ये इस प्रकार के मॉस्किटो और जो भी हार्मफुल जो चीज़ें वहाँ पर पाई जाती हैं उनको ईट करके वहाँ के एनवायरनमेंट को सेव करते हैं। इसके अलावा ये हार्मफुल जो एक्वाटिक ऑर्गेनिज्म होते हैं, उनके लार्वा को भी ये यहाँ पर खा जाते हैं, जिससे कि जो एक्वाटिक इकोसिस्टम है वो यहाँ पर प्रॉपर तरीके से बना रहता है। इनका जो निम्फ होता है वो पानी में एक साल से पाँच साल तक एडल्ट बनने से पहले वहीं पर ही रह सकता है और तो इसी वजह से एक फ्लाई से जो लार्वा बनता है, जो निम्फ निकलता है, उस निम्फ से पाँच साल तक यहाँ पर जो उसकी सुरक्षा है वो पॉन्ड की या पानी का जो भी स्रोत वहाँ पर अवेलेबल है उसकी सुरक्षा की जा सकती है। तो इस प्रकार से जो पॉन्ड है वो वहाँ पर फ्रेश वाटर के इंडिकेशन का भी यहाँ पर देता है। कंटेमिनेटेड वाटर में जो ये फ्लाइज हैं वो यहाँ फ्लाइज वहाँ पर ना तो पनप सकती हैं ना रह सकती हैं। ये कंटेमिनेटेड पॉल्यूटेड जो वाटर होता है वो इन फ्लाइज को अच्छा नहीं लगता है, तो इसलिए ये फ्लाइज वहाँ पर नहीं रहती हैं, फ्रेश वाटर में ही ये वहाँ पर रहती हैं। इसके अलावा जो एडल्ट Dragonfly है वो काफ़ी ज़्यादा बड़ी होती है। इस प्रकार की जो डेमसल फ्लाई है, पीछे जो ये आपने देखी है ये Dragonfly है। इसके अलावा ये डेमसल फ्लाई है। डेमसल फ्लाई का जो साइज़ होता है वो विंग्स का थोड़ा ज़्यादा होता है, तो इनका जो विंग्स है वो ज़्यादा होता है और इनकी आइज़ भी बड़ी होती हैं, जिससे कि ये उड़ते हुए जो इंसेक्ट्स होते हैं उन्हें भी कैप्चर करने में इन्हें बहुत फ़ायदा रहता है। इनकी ये जो ए, ए वन पेयर है, ये सेकंड पेयर है और ये थर्ड पेयर है। इन तीनों पेयर की जो टांगें होती हैं, छः जो इनकी टांगें हैं, ये छः की छः टांगें जो हैं वो इनके कैप्चरिंग में इनकी मदद करती हैं। आगे की दो टांगों से ये उड़ते हुए मॉस्किटो को कैप्चर कर लेते हैं और उसके बाद में जो पिछली टांगें हैं उनसे ये हाथों हाथ उड़ते में ही, फ्लाइंग कंडीशन में ही ये उस मॉस्किटो को ईट कर लेते हैं। तो इस प्रकार से जो एयर में ही इस प्रकार जो मॉस्किटो उड़ रहे होते हैं या जो भी हार्मफुल इंसेक्ट उड़ रहे होते हैं उनका भक्षण ये उसी समय पे कर लेते हैं। इसके बाद में जो Dragonfly होती हैं वो Dragonfly इस प्रकार की डिजीज़ को कम करने में फ़ायदा करती हैं, क्योंकि ये मॉस्किटोज़, हॉर्स फ्लाइज और डियर फ्लाइज जैसे जो हार्मफुल इंसेक्ट होते हैं उनको खा जाती है, उनके लार्वा को भी खा जाती है। इसलिए जो एनवायरनमेंट के लिए बहुत ही ज़्यादा हमारे लिए फ़ायदेमंद रहता है। अर्थवॉर्म जो इंसेक्ट्स और टुलरेनिया जैसी जो बीमारियाँ फैलती हैं, येलो फीवर जैसा जो मॉस्किटो से संबंधित फीवर है, मलेरिया जो है वो पानी में पनपने वाले मॉस्किटो के कारण ही होती है। इन सब के लार्वा को जो है वो इस प्रकार से इनके द्वारा डेस्मल फ्लाई और Dragonfly के द्वारा खा लिया जाता है। तो लाइफ साइकिल की अगर बात करें तो सबसे पहले जो एडल्ट Dragonfly होती है वो मेटिंग के बाद में अपने जो एग्स हैं वो एग्स देती हैं। ये एग्स जो हैं वो लैंड पर भी दे सकती हैं और एक्वेटिक सिस्टम में भी दे सकती हैं। तो Dragonfly इस तरीके से लेग देती है। लेग एग के बाद में जो इनका निम्फ है, जो लार्वा बनता है, वो इस प्रकार से पोषण प्राप्त करता है उसी एरिया पर। और कुछ समय बाद में जो निम्फ से जो फ्लाई निकलता है वो इस प्रकार से यहाँ से बाहर आ जाता है। तो इस प्रकार से जो लाइफ साइकिल है वो यहाँ पर Dragonfly का लाइफ साइकिल यहाँ पर दिखाया गया है। इसके बाद में अगर डेमसल फ्लाई की अगर हम बात करें तो उसमें भी यही सेम इसी प्रकार का लाइफ साइकिल रहता है। इसका जो लार्वा है वो लार्वा यहाँ पर एग लाइंग के बाद में हमारे को देखने को मिलता है। लार्वल स्टेज में ये तीन प्रकार से जो है अपना लार्वा थोड़ा थोड़ा करके लार्वा से बाहर आता है और इस प्रकार से ये कंप्लीट जो डैमसल फ्लाई है वो यहाँ पर बन जाती है। डैमसल फ्लाई जो ज़्यादातर देखी जाती है वो पेड़ पौधों पर या पॉन्ड के अंदर कम देखी जाती है। इसकी जो लार्वल कंडीशन है, इसकी जो लार्वल कंडीशन है वो निम्फ जिसे हम कहते हैं वो ज़्यादातर पेड़ पौधों पर या लैंड के सिस्टम में ही ज़्यादा देखी जाती है। तो इस प्रकार से जो Dragonfly और डैमसल फ्लाई की जो लाइफ साइकिल है वो यहाँ पर कंप्लीट होती है। इसके अलावा Dragonfly और डैमसल फ्लाई के अगर डिफरेंस के अगर इन दोनों में बात करें तो विंग्स को लेकर तो इनमें डिफरेंस है ही, लेंथ को लेकर भी इनमें काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस होता है। तो सबसे पहले जो इनके फोर विंग्स और हिंज विंग्स होते हैं वो अनयूजुअल साइज़ के होते हैं। इनका जो साइज़ होता है वो अलग अलग होता है और ये जो बेस होता है फोर विंग्स का वो बेस भी यहाँ पर ब्रॉडर होता है। इसके अलावा जो इसके विपरीत जो डैमसल फ्लाई होती है इसके फोर विंग्स और हिंज विंग्स होते हैं वो इक्वल होते हैं और इनकी जो शेप होती है वो भी जो यहाँ से कम स्पेस लिए होती है। यहाँ पर आप देखेंगे ये जो स्पेस है ये लेस है और यहाँ पर ये जो स्पेस है पूरा ये जहाँ से विंग्स अटैच है यहाँ पर ये ज़्यादा है। तो इस प्रकार से ये जो डिफरेंस है बेसिक यहाँ पर देखने को मिलता है और इसके जो दोनों विंग्स का जो पेयर है वो सेम साइज़ का होता है, जबकि Dragonfly में ऐसा नहीं होता है। तो इसके जो Dragonfly के जो विंग्स होते हैं वो ब्रॉड बेस के होते हैं, इसके जो विंग्स हैं वो थोड़े नैरो होते हैं। इसके अलावा जो इसका प्लेन होता है, जो पीछे से जो इसका आप पूरा धड़ एक तरीके से मानेंगे देखेंगे तो ये काफ़ी सेम साइज़ का है, ज़्यादा पतला नहीं है। लेकिन डैमसल फ्लाइज में ये जो एरिया है वो काफ़ी ज़्यादा पतला होता है और Dragonfly की तुलना में थोड़ा लंबा भी होता है। इसकी जो Dragonfly की जो लाई आँखें होती हैं वो थोड़ी बड़ी होती हैं और जो रैप्ड अराउंड होती हैं सारे फेस के साइड में और फेस इसमें कवर रहता है। इसके अलावा जो डैमसल फ्लाइज हैं उसमें भी आँखें तो बड़ी बड़ी होती हैं, लेकिन उनके बीच में एक गैप यहाँ पर देखने को मिलता है। जो Dragonfly होती है उनके भी आंखों के बीच में यहाँ पर गैप नहीं है, लेकिन इसकी आंखें आप देखेंगे ये जो साइड में है इसके बीच में यहाँ पर गैप दिखाई देता है। तो ये बहुत बड़ा जो डिफरेंस है यहाँ पर मेजर फिजिकल डिफरेंस यहाँ पर देखने को मिलता है, जो जिससे कि Dragonfly और डैमसल फ्लाइज को डिफ्रेंशिएट किया जाता है। इसके अलावा जो इनकी बॉडी होती है Dragonfly की, वो थोड़ी मोटी होती है, थोड़ी हैवी, इनका जो वेट है डेमसल फ्लाइज की तुलना में थोड़ा ज़्यादा होता है। तो इस प्रकार से जो इनकी अपीयरेंस डेमसल फ्लाइज की होती है वो एक पतली दुबली फ्लाई के रूप में यहाँ पर देखने को मिलती है। तो अपीयरेंस के हिसाब से अगर इन दोनों फ्लाइज को देखें तो ये दोनों फ्लाइज अगर कोई अगर इन्हें पहचानता नहीं है तो उसे ये खतरनाक ही प्रतीत होती हैं, जबकि इसके विपरीत Dragonfly और डेमसल फ्लाइज दोनों हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है। तो इस प्रकार डेमसल फ्लाइज और Dragonflies से संबंधित जो भी इम्पोर्टेंट पॉइंट्स थे उनका डिस्कशन हमने किया है और इसमें से कोई भी क्वेश्चन बनेगा तो आप इसे रिवाइज़ कीजिएगा और उस क्वेश्चन को आप आसानी से कर पाएंगे। Dragonflies से संबंधित कोई भी क्वेश्चन आएगा तो अब आपको प्रॉब्लम नहीं होगी।